चलिए इस स्लाइड में हम बात कर रहे हैं mosby की fundamental of nursing की क्वेश्चन नंबर 152। क्वेश्चन नंबर 152 को हम डिस्कस कर रहे हैं। देखते हैं इस क्वेश्चन में वो क्या पूछ रहा है हमसे। वो कह रहा है immediately after receiving spinal anaesthesia, किसी व्यक्ति को स्पाइनल एनेस्थीसिया दिया जा रहा है, उस व्यक्ति में spinal anaesthesia a client develops hypotension, उस पेशेंट को हाइपोटेंशन हो जाता है स्पाइनल एनेस्थीसिया देने के बाद। To what physiologic change does the nurse attribute the decreased blood pressure? वो हमसे पूछना चाह रहा है कि स्पाइनल एनेस्थीसिया देखने, देने के बाद क्या कारण रहा होगा कि उस व्यक्ति में हाइपोटेंशन आपको देखने को मिल रहा है। तो इस बात का ध्यान रखना बच्चे, ये क्वेश्चन कई बारी पूछा हुआ पहले भी गया है कि स्पाइनल एनेस्थीसिया जब भी किसी व्यक्ति को आप देते हो, यह क्या करता है, यह कर देता है dilation of blood vessel, blood vessel का डायलेशन कर देता है। और आप जानते हैं जब भी ब्लड वेसल डायलेट होती हैं उसकी वजह उसमें लगने वाला प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यानी कि ब्लड वेसल के डायलेशन की वजह से आपको हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा एक पेशेंट में जिसको स्पाइनल एनेस्थीसिया दिया गया है। इसको एक समझने की कोशिश करते हैं फ्लो चार्ट से। अपने नोट्स में आप ये फ्लो चार्ट बना सकते हैं। जब भी किसी व्यक्ति को स्पाइनल एनेस्थीसिया दिया जाता है उस व्यक्ति में पैरालिसिस हो जाता है sympathetic nerve, sympathetic vasomotor nerve का। जब भी किसी व्यक्ति को स्पाइनल एनेस्थीसिया दिया जाता है पैरालिसिस हो जाएगा सिंपैथेटिक वैसोमोटार नर्व का, जिसकी वजह से आपको देखने को मिलता है डायलेशन ऑफ ब्लड वेसल। और जैसे ही ब्लड वेसल डायलेट करते हैं उस पेशेंट में आप पाएंगे हाइपोटेंशन। तो याद रखिएगा, अगर वो डायरेक्टली आपसे पूछे स्पाइनल एनेस्थीसिया के बाद सबसे कॉमनली आपको क्या देखने को मिलेगा, हाइपोटेंशन, क्योंकि सिंपैथेटिक वैसोमोटार नर्व का हो जाता है पैरालिसिस, जिसकी वजह से डायलेशन ऑफ ब्लड वेसल आपको देखने को मिलेगा। चलिए इस क्वेश्चन में इतना ही।